नमस्कार बच्चों, मैंने आपको पार्ट चार तक पूरा रिवीजन करवा दिया है, जो आपने अपनी रिवीजन सीट में पूरा कर लिया होगा। आज मैं आपको पार्ट पाँच का रिवीजन करवाने जा रही हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं पार्ट पाँच, Pagal hathi. वैसे तो मैं आपको ये पूरा पाठ करवा चुकी हूँ, फिर से एक बार और हम रिवाइज करेंगे। तो ये जो कहानी है एक बार और फिर से मैं आपको शॉर्ट में बताने जा रही हूँ, तो आप इसे ध्यान से सुनिए। इस कहानी में मोती नामक एक हाथी है और ये जो मोती हाथी है वह राजा साहब की खास सवारी था और वह बहुत ही सीधा और समझदार था। पर कभी-कभी अगर उसका मिजाज गर्म हो जाता था तो वह अपने आपे में नहीं रहता था। तो एक दिन उसने क्या किया कि उसने अपने महावत की भी बात नहीं मानी और उसने एक बार अपने पागलपन में महावत को मार डाला। तो जब राजा साहब को इस बात का पता चला तो वे बहुत ही क्रोधित हो गए और उन्होंने मोती की पदवी छीन ली, जो कि उनकी खास सवारी था। तो उसे, उससे ये पदवी छीन ली गई और राजा साहब ने उसे लकड़ियाँ ढोने का काम दिया। तो अब मोती हाथी को लकड़ियाँ ढोनी पड़ती थी। तो फिर वह सोचने लगा और वह ये सोचकर दुखी हुआ कि कहाँ पहले मैं राजा साहब का खास सवारी था, बहुत ही प्यारा था, और कहाँ मुझे आज कुलियों की तरह इस तरह से लकड़ियाँ ढोनी पड़ रही है। तो एक दिन उसने क्या किया कि वो एकदम से चिंघाड़ता हुआ जोश में आ गया और जिन जंजीरों से उसे बांध कर रखा था उन जंजीरों को उसने तोड़ दिया और जंजीर तोड़ करके वो जंगल की ओर भागा। तो राजा के जो आदमी थे वो भी उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे पीछे भागे, लेकिन किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उसके सामने जा सके। फिर क्या हुआ कि जैसे ही हाथी जंगल में पहुंचा तो सबसे पहले तो वो वहां जाकर नदी में खूब नहाया। फिर वह अपने दूसरे जो साथी यानी कि जो दूसरे हाथी थे उनको ढूंढने के लिए गया, लेकिन जंगल में जो दूसरे हाथी थे उन्होंने मोती के गले में रस्सी और पैरों में टूटी हुई जो जंजीरें थी वो देखी, तो उन हाथियों ने भी मोती से अपना मुंह फेर लिया।
तो मोती हाथी जो है वह निराश होते हो, होते वहाँ से वह आगे निकल गया। अभी वह रास्ते पर ही था कि राजा साहब और उसके कुछ आदमी, उनके कुछ आदमी जो थे वह जंगल में आए। तब बहुत चलने के कारण, धूप के कारण राजा साहब ने सोचा कि क्यों न मैं यहाँ पर थोड़ी देर के लिए आराम करूँ। तो वहाँ पर एक बड़ी सी चट्टान थी और राजा घोड़े से नीचे उतरकर वहाँ पर थोड़ी देर के लिए आराम करने के लिए रुक गए। तो जैसे ही राजा घोड़े से नीचे उतरे कि चट्टान की आड़ से मोती हाथी अचानक ही बाहर निकला और वह राजा साहब की ओर दौड़ा। तो बच्चों, ये आप यहाँ पर इस चित्र में भी देख सकते हैं कि यह जो हाथी है वो किस तरह से चट्टान से बाहर निकल करके राजा की तरफ दौड़ रहा है। तो जैसे ही राजा ने यह देखा तो उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए वह भागकर वहाँ पर एक झोपड़ी थी, उस छोटी सी झोपड़ी में वह घुस गए। लेकिन मोती ने राजा साहब को देख लिया था। तो मोती हाथी ने क्या किया, उसने वो जो झोपड़ी थी उसका छपरा अपनी सूंड से गिरा दिया, फिर उसे पैरों तले रौंद दिया और चकनाचूर कर दिया छपरे को। तो अंदर जो राजा साहब थे झोपड़ी के अंदर, वह बहुत ही डर गए। डर के मारे उनका बुरा हाल था। और उन्होंने जब ये देखा कि अभी उनके बचने की कोई भी आशा नहीं है, तो उन्होंने आखिर में क्या किया कि उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए पीछे की दीवार पर चढ़ गए और दूसरी ओर कूदकर भाग निकले। फिर राजा साहब इस तरह से किसी तरह से अपनी जान बचाकर महल लौट गए। और महल लौटकर राजा साहब ने यह ढिंढोरा पिटवाया कि जो आदमी मोती को जिंदा पकड़ कर लाएगा उसे एक हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। तो कई आदमी इस इनाम के लालच में उसे पकड़ने के लिए जंगल में गए, लेकिन उसमें से एक भी वापस नहीं लौटा। तो मोती मोती ने जिस महावत को मार डाला था उसका एक बेटा था, उसका नाम था मुरली। मुरली आठ वर्ष का था।
कभी कभी वो जब उसके पिताजी के साथ जाता था तो वो ये हाथी की सवारी भी करता था। तो ये जो महावत था, उसका जो बेटा था मुरली, वह हाथी को पकड़ने के लिए, मोती को पकड़ने के लिए वह तैयार हो गया। और मुरली जंगल में गया और एक ऊँचे पेड़ पर चढ़कर वह बैठ गया और वह मोती की राह देखने लगा। मुरली ने देखा कि मोती सिर झुकाए उसी पेड़ की ओर चला आ रहा है तो उसने क्या किया? मुरली ने पेड़ के ऊपर से मोती को पुकारा। मोती मुरली को देखते ही पहचान गया कि यह तो वही मुरली था जिसे वह अपनी सूंड से उठाकर मस्तक पर बैठा लेता था। और मोती को यह भी याद आ गया कि मैंने इसके पिता को मार डाला था। ऐसा सोचकर उसे बालक पर दया आई और वह खुश होकर के सूंड हिलाने लगा। तो मुरली पेड़ पर से नीचे उतरा और उसकी सूंड पर थपकियाँ देने लगा। फिर उसने बैठने का इशारा किया। मोती बैठा नहीं। उसने मोती, उसने क्या किया? मुरली ने जब हाथी को, मोती को इशारा किया बैठने के लिए तो मोती हाथी बैठा नहीं, पर उसने मुरली को अपनी सूंड से उठाकर पहले की तरह ही अपने मस्तक पर बैठा लिया और राजमहल की ओर चल दिया। मुरली जब मोती को लिए राजमहल के द्वार पर पहुँचा तो सबने दांतों तले उंगली दबा ली। तो बच्चों, यह एक मुहावरा है, दांतों तले उंगली दबाना, यानी कि हैरान हो जाना। तो जैसे ही सभी ने देखा कि मुरली हाथी के ऊपर, मोती के ऊपर बैठकर आ रहा है तो यह देखकर सबने दांतों तले उंगली दबा ली, यानी कि सभी ये देखकर के हैरान हो गए। मुरली ने चिल्लाकर कहा, डरो मत, मोती बिल्कुल सीधा हो गया है और वह अब किसी को नहीं मारेगा। तो राजा साहब ने जब यह देखा तो उन्होंने मुरली को एक हज़ार रुपये इनाम में दिए और उसे अपना खास महावत भी बना लिया। और मोती फिर से राजा साहब की सबसे प्यारी सवारी बन गया, यानी कि प्यारा हाथी बन गया। तो बच्चों, ये पाठ मैंने आपको फिर से और एक बार रिवाइज करके समझाया है, ये कहानी फिर से बताई है। और अभी मैं आपको यहाँ पर आपकी रिवीजन सीट में यहाँ जो प्रश्न दिए गए हैं वो भी आपको बताने जा रही हूँ।
यहाँ पर आईबीएल क्वेश्चन है, पाठ पाँच, Pagal hathi, प्रश्न एक। तो बच्चों ये भी आपको आपके रिवीजन सीट में फिल करना है। सबसे पहले तो आप यहाँ पर सी डब्ल्यू और डेट लिखेंगे और ये आप प्रश्नों के उत्तर जो मैं अभी बता रही हूँ वो आप अपनी रिवीजन सीट में फिल करेंगे। प्रश्न एक, भारत सरकार किन बच्चों को कब और क्यों राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार देते हैं? उत्तर, भारत सरकार 26 जनवरी को बहादुर बच्चों को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार देती है। बच्चों की बहादुरी के कारनामों के कारण उन्हें पुरस्कार के रूप में एक पदक, प्रमाण पत्र और नगद राशि दी जाती है। तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर मैंने आपको समझाया है। प्रश्न ये है कि भारत सरकार किन बच्चों को कब राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार देती है? तो जो बहादुर बच्चे होते हैं उनके वीरता के कारनामों को देखते हुए, उनकी बहादुरी को देखते हुए भारत सरकार उन्हें राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार देती है और पुरस्कार में वह बच्चों को क्या देते हैं? एक पदक यानी कि मेडल, प्रमाण पत्र यानी कि सर्टिफिकेट और नकद राशि यानी कैश रुपीस देते हैं। तो ये आपको अभी अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न दो पर, जो मैं अभी आपको यहाँ पर बताने जा रही हूँ। प्रश्न दो, हाथी के बारे में कुछ विशेष जानकारी बताए व लिखिए। हाथी के बारे में हमें यहाँ पर लिखना है। हाथी स्थल प्राणियों में सबसे बड़ा जानवर है। उसके चार घुटने होते हैं और वह कूद नहीं सकता। हाथियों की दो प्रजातियों प्रजातियां जीवित है, एलिप्स तथा लोक्सोडोंटा। तो बच्चों कहने का अर्थ क्या है कि हाथी की कई प्रजातियां थी, लेकिन आज हाथियों की दो प्रजातियां जीवित है। एक तो है एलिप्स तथा दूसरी जो है वह है लॉक्सोडोंटा।
एलिप्स प्रजाति अफ्रीका में पाई जाती है और लॉक्सोडोंटा भारत में पाई जाती है। तीसरी प्रजाति मैमथस थी, जो विलुप्त हो चुकी है। तो यह जो तीसरी जो प्रजाति है, वह अभी विलुप्त हो चुकी है। आमतौर पर हाथी का वजन दस हजार किलो तक होता है। कुछ बहुत बड़े हाथी का वजन बत्तीस हजार किलो तक का भी हो सकता है। हाथी लेट कर नहीं सोता, खड़े खड़े ही सोता है। तो बच्चों, कहने का अर्थ है कि हाथी जो है वह कभी भी लेट कर नहीं, पर खड़े खड़े ही सोता है। हाथी की चमड़ी लगभग एक इंच तक मोटी होती है। उनका जीवन काल औसतन सत्तर साल तक होता है, यानी कि उनकी आयु लगभग सत्तर साल यानी कि सेवेंटी इयर्स तक की होती है। प्रश्न तीन, हाथी के दांत पर आधारित लोकोक्ति कौन सी है? उसका अर्थ व वाक्य लिखिए। तो यहाँ पर मैं आपको लोकोक्ति बताने जा रही हूँ। हाथी के दांत पर एक लोकोक्ति है जो है, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। अर्थ, कहना कुछ करना कुछ। त्रिरंगी जो होते हैं कहते कुछ और है और करते कुछ और है। इसका मतलब ये है, इसके ऊपर से एक, एक लोकोक्ति है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। वाक्य, सेठ जी कहते कुछ है और करते कुछ है और है। तो बच्चों, कहने का मतलब क्या है कि इसका अर्थ ये होता है कहना कुछ और करना कुछ और, कहते कुछ और है और करते कुछ और है। तो इससे ये लोकोक्ति है जुड़ी हुई, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, यानी उसका अर्थ है कहना कुछ करना कुछ। तो अभी जो कुछ मैंने आपको यहाँ पर बताया है, समझाया है, जो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और ये आप अपनी रिवीजन सीट में फिल करेंगे। धन्यवाद।